हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम पढ़ेंगे संज्ञा। संज्ञा मीन्स Noun. तो Noun जैसे किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी और भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। Means name, place, animal, thing हम बोलते हैं ना Noun. तो उसी तरीके से व्यक्ति मतलब किसी पर्सन, किसी पर्सन के नाम को, या वस्तु मतलब थिंग, कोई चीज, जैसे कोई मोबाइल हो गया थिंग, उसको हम वस्तु बोलते हैं। स्थान मतलब प्लेस, जैसे दिल्ली एक प्लेस हो गया, यूपी एक प्लेस हो गया, that is called स्थान। प्राणी, प्राणी मतलब कोई लिविंग थिंग, जीवित जिसके पास हो उसको हम प्राणी बोलते हैं। और भाव, भाव मतलब फीलिंग्स, जैसे हमको ठंड लग रही है, गर्मी लग रही है, उसको हम भाव बोलते हैं। तो इन सभी के नाम को संज्ञा कहते हैं। अब हम इनके कुछ वाक्य पढ़ते हैं, जैसे रात बीत गई, दिन निकल आया, मतलब रात है उसको हम फील करते हैं तो उसको रात बीत गई, तो रात जो है इसमें संज्ञा है। दिन निकल आया, रात के बाद जब रोशनी होती है तो दिन हो जाता है, तो उसको हम बोलते हैं दिन निकल आया, और दिन जो होता है वो डे, तो इसलिए ये संज्ञा है। पक्षी चहचहाने लगे, पक्षी मतलब बर्ड्स, तो वो आवाज करने लगे, साउंड करने लगे, तो पक्षी। माँ जी उठकर रसोई घर में चली गई, माँ मतलब मदर, मदर किचन में गई तो उसको हम बोलेंगे संज्ञा, माँ को हम संज्ञा बोलेंगे क्योंकि वो भी एक नाम है, रसोई घर एक नाम है, जैसे किचन, किचन हो गई तो किचन एक नाम है। मानसी और अमृता उठकर विद्यालय जाने की तैयारी करने लगी, जैसे मानसी एक नाम हो गया, अमृता नाम हो गया, विद्यालय मतलब स्कूल, कॉलेज, तो इस, ये भी एक नाम हो गया, प्लेस जहाँ पर हम पढ़ते हैं उसको हम नाम से बुलाते हैं, विद्यालय या स्कूल बोलते हैं, तो ये भी एक नाम है। दूध वाला दूध लेकर आया, दूध वाला मतलब जो मिल्क लेकर आता है, दूध को हम मिल्क बोलते हैं इंग्लिश में, जो लेकर आता है उसको हम बोलते हैं, तो इसको संज्ञा बोलते हैं क्योंकि ये नाम है। तो नेक्स्ट है, सूर्य की रोशनी से उपवन का सौंदर्य खिल उठा। सूर्य मतलब सन और रोशनी मतलब लाइट, तो उसकी लाइट से क्या हुआ, उपवन मीन्स गार्डन, गार्डन में सौंदर्य खिल उठा मतलब उसकी ब्यूटी चमक गई। तो आप ये सभी वर्ड जो लाल रंग में है ये सब संज्ञा है। तो इसमें आप देखेंगे जो ऊपर लिखे वाक्यों में आए रात, दिन, पक्षी, माँ, रसोईघर, मानसी, अमृता, विद्यालय, दूधवाला, दूध, सूर्य, रोशनी, उपवन और सौंदर्य, प्राणियों, स्थानों, वस्तुओं और भावों के नाम है। इन सभी नामों को संज्ञा कहते हैं। ये जितने भी नाम हैं इनको हम संज्ञा कहते हैं। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी और भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो ये सारे नाम है, वस्तु के नाम हो गए, स्थान के नाम है, इसमें सभी प्राणियों के नाम है, भाव आ गए, जैसे सौंदर्य, सौंदर्य मतलब ब्यूटी, तो वो भाव हो गया। तो ऐसे इन सभी के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। इनको हम डिटेल में Part- 2 में पढ़ेंगे। तो आशा है आपको संज्ञा समझ होगी। ऐसे Part- 2 के लिए वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। पार्ट।